कि मुश्कार दोस्तों मेरा मगतनेगी किनोर से मात्मा गांदी अस्पिताल खनेडी जहां पर लगबग 200 बैड़ है और देखेंगे कि पूरे अस्पिताल का जो कच्रा है जो पूरा सीवरेज किस प्लांट है किस प्रकार से यहां पर मैनेजमेंट किया गया है और किस प्रकार से यहां पर पूरे जो अस्पिताल का जो गंध है उसको कठा करके खाद बनाया जाता है यहां पर लगभग जो है आप देखरें कि जो वीडियो के अनुसार जो सामने पूरा अस्पताल है और इस अस्पताल के परिसर में कुछी दूर में बहुत बड़ा टैंक बनाया गया है आप देखरें वीडियो के द्वारा बहुत बड़ा टैंक है और इस टैंक के माध्यम से यहां से जो है पाइपलाइन के द्वारा जो सीवरेज ट्रीट्मेंट प्लांट है स्टीपी वहां तक जो है यह जो गंद जो है जा रहा है जहां पर इसकी खाद बनाया जाएगी यह देख रहे हैं आप टैंक से होते हुए और यहां पर आपको बताया जा रहा है कि यह जो सीवरेज प्लांट है त्री फेस का यह जो मोटर लगा है इसमें और तीन एचपी का गेर बॉक्स है इसमें डोजिंग पंप द्वारा कलोरिन केमिकल का प्रयोग करते हैं क्लोरिन केमिकल का प्रयोग करते हैं जिसमें हाइड्रो क्लोराइड कहते हैं जिसे हाइड्रो क्लोराइड इसलिए इसका काम यह रहता है कि समल को खतम करता है और बैक्टिरिया को मारता है PASC PASC Chemical एक अलग प्रकार का कैमिकल है जिससे कच्रा बैठ जाता है और पानी अलग होकर जो है अलग होकर नलियों के बाहर से अलग-अलग रास्ते से निकलता है आप देखरें वीडियो के द्वारा यह पूरा एडिया का कच्रा है आप देखरें सामने जो है पानी अलग होक और साथ ही जो है दूसरे जो पाइप है इसके दौरा जो निचे से कचरा आज़ा है टैंक में और यहां से जो कचरा बैठ जाता है और इसमें अलग से खाद बनता है लग बग इसमें खाद बनने के लिए दो महिने लग जाते है तो यह है सीवरेज टीट प्लांट एस्टीपी जो लगा है खनेरी हस्पताल में और पूरा जो दो सो बेड़ का जितने भी मरीज है धिन प्रति दिन जो यहां पर सौच यह अलग प्रकार का जो कच्रा होता है वो टैंक में जाता है और यहां पर इसका खाद बनता है तो किनोर पेज से रामगत नेगी आपके समक्ष जो आज सीवरेज प्लांट के बारे में जो खनेरी हस्पताल में लगा है उसके बारे में थोड़ी सी जान कर यह आपके समक्ष रख रहे हैं किर शवड़ी काई में करी समक्रेंट कर दो कि मत दो साथर एरे सक्या कर यहEं कि अबसे हार भार इसक्राद कर्णताभगव प्लक तो झाल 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 झाल